आइ फ्रेंस वेल्कम बाख तो फ्रेंस अभी का वीडियो है कवी सलेश ने कपिल शर्मा का धचिया उड़ा दिया वह अपर तो चलो देखते क्या है तो वीडियो करते हैं पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो और आपने भी तर सब्सक्राइब नह क्लिक कर लो ताकि आपको हमाएं सारे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन बिल जाएं जैसे में अप्लोड करें अगर आपको वीडियो पसंद आथा प्लीज लाकिन शेयर हमारा दूसरा चैनल ट्विटर इंस्ट्रग्राम अकाउंट अपके डिटेल्स अर दिस्क्रूप्श पकॉता है एक अपने अटाधा का संबन करता हुआ एक ऐसी सोसाइटी में हम रहते हैं ज writersaltet भी है वहां वहां धुर्द भी हिए वहां घुज्राइए आर लाजस्थानी भी है और हम बातमें लोग मुझे के बड़ी बाते करतें आप अंप क्या करते हैं मैं पैसेटा ले इससाइटी में हम रहते हैं जहाँ सिख भी है वहां लोग मुझे की बड़ी बाते हैं यह हमें अच्छा लगता हुआ और बहुत गंभीर बाते करता हुं इतना डी जो मैं कर रहा हुं यह अगले कई घंजे तक कर सकता हुं इसके लिए पूरी दुनिया में जाना जाता हूं, और आपने बहुत प्यादिया, पहाँ पोँचा दिया, इतना बड़ा स्टार बना दिया, लेकिन यकिन्य यश्वानी, वह कहते का आप देश की बड़ी बातें पैसे लेके काम करते हैं, एक बेकिन流 Its, मैंने मैंने का मैं कोई भी ऐसा कारिक्रम चले विजन पर नहीं करूंगा जिसके लिए मुझे मेरी बेटी को यह कहना पड़े कि इसे मत देखना और मुझे गर्भ है कि मैं उस कारिक्रम में काम करता हूँ मित्रौ आप हासिके नाम पर टेलिविजन पर यह इतनी फूरता आ गई है जहांपे मैं कुछ कारिक्रम देखता हूँ तो मुझे शर्म आती है एक ऐसी दादी जो हर व्यक्ति को चूमना चाहती है एक ऐसी बुआ जो शादी के लिए बेताब है एक पती जो अपनी पत्री को पतारित करता है मैं उस कारिकर में काम करता हूँ जिसमें एक बेता हर बात पर अपने बाप के पाव छूता है एक पोता अपने दादा का संबान करता है एक ऐसी society में हम रहते हैं जहां Sikh भी है, वहां Hindu भी है वहां जुच्राथी भी है, वहां राजस्थानी भी है और हम बात में जाय जिनिंडर बोलते हैं ये हमें अच्छा लगता है हमें महسوس होता है कि हम उस एक कारिक्रम में काम करते हैं देश को आगे बढ़ाता है हम देश को संस्क्रती दे रहें और इश्वर ने हमें ऐसा मौका दिया और आप लोगों के प्यार की वज़े से वो दुनिया का डिस लॉंगस्ट रूनिंग कॉमेडी डेली शो अफ दुर्ड और इस सिर्फ आपके प्यार के बदूलत ही है फूरत नजर आ रही है यह राहें तबाही के घर जा रही है और रहा सहा आपके बच्चों के अगर कुछ नहीं बच्चे आप आज के बच्चों को पूची आप उनको को 36 रुपे ला 36 मीन्स जी करगा जूते निकाल के बताओं गिनके एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौदस यह भाव होना चाहिए और पूर उपर से फेस्बूक और वाटसर आप कलपना करो यह फेस्बूक तो ऐसी चीज है फेस्बूक पे कोई आप जैसे कलपना करो जैसे मन्जू जैसे आज यह होटल से यहाँ पे इनको आना हो एक कमेंट डाल दिया कि आज में होटल से कारकर मस्थल तक पैदल आई है तो आप नीचे कमेंट देखना लोगों के वो हाउस स्वीट कितनी अच्छी हैं आप कितना बढ़िया आप कितना सोचती है अब यही कमेंट हल्यों पवाड डाल दे मैं होटल से यहाँ तक पैदल आया तो थोड़ा चला भी करो पेट कम होगा कि यह कि हमारे भाव ऐसे बच्चे बिगड़ जाते हैं बच्चा पी रहा था सिग्रेट पिता जी आए जब में डाल दी खट से अब पिता जी आए सिग्रेट पिरा तो बोले नहीं तो बोले दुआ का से निकल रहा बात ही आपने दिल जलाने वाली बोलिए तो यह जीवन है लेकिन जो पमार जी ने जो विशे कहा मैं उसमें सिर्फ अपनी एक पंक्ती कहना चाहता हूँ मैं ने इससे बहतर कुछ लिखा नहीं सिर्फ एक पंक्ती की बात पमार जी ने नहीं कहा उसमें सोचना चाहिए इस देश का कोई युवा जब सीमाओं पर शहीद होता है तो मैंने सिर्फ एक पंक्ती की कविता लेखी कि जिस दिन तू शहीद हुआ नजाने किस तरह तेरी माँ सोई होगी मैं तो बस इतना जानो वो गोली भी तेरे सीने में उतरने से पहले रोई होगी और इस देश को भाशाय बदलनी होगी तो प्रेंज बहुत ही जल्दी खतम हो गया अभी तो मज़ा शुरू हुआ थे इतना अच्छा बोला तो पहले शुरू किया है उन्होंने आजकल की जो अपनी तरफ से कॉमेडी होती है उसमें दिखा रहे हैं कि इस टाइप की कॉमेडी है और वो काफी मतलब उस बता दी उन्होंने की लड़कियों की आक्टिंग आदमी लोग कर रहे हैं और जब उसके बाद जब वो आक्ट हाथ से कविताय बोलते हैं पर इतनी क्लीन होती है ऐसा नहीं होता कि कोई इंबारस्मेंट हो हमें कि अगर कल को हमारी बेटी हो तो मुझे बोले हैं कि भईया तुम यह मत देखो यह यह तुमारे देखने लायक नहीं है तो काम ऐसा करो जो कल को आपको खुद ऑक्वर्ड बना लगे जब आपके अपने जैसे आपकी बेटी यह आपके पैरेंस जो हैं देखने आऊ तो आप उनको मना करों कि नहीं है आपके लिए प्रोप्रियेट नहीं है तो यह काफी अच्छी वेबात कि यह तो आज कल तो टी वी में आपका कुछ भी देख लो उसमें कुछ कुछ ऐसा है कि आप अपने बच्चों के साथ तो definitely नहीं देख सकते हैं मैं तो खासकर बात बोलूं कि netflix amazon इन सब में जो आजकल हैं जितनी भी आप web series देख लो movies देख लो कोई भी इसी नहीं मुश्किल से कुछ होंगी जो आप कोगे की चलो यह आपका बच्चा आप के साथ बैठके देख सकता है तो जेनरली अभी तर तो जो भी मैंने देखा है मैंने मैं खुद नहीं देख सकी कई कई चीजें उसमें और मैं बोल सोचूं की भी यह क्या है पर इनोंने का बारे में बताया कि जब गोली उनके सीने में गुसने से पहले वो खुद भी रोही होगी बहुत ही सुंदर तो फिर एक मा की फिलिंग की जब उनको पता चलता है कि मेरा जो बेटा है वो शहीद हो गया है तो सोचो उस ताम उसका वो सब आपको कभी आपने ध्यान दिया हम हमें कोई याद तो रहता है अपनी डेली अक्टिविटी के ताम में उन सोल्जर के बारे में तो यह रिलाइजेशन अपनी कविताओं के थू इस ब्यूटिफुल और वो जो बता रहे थे फेस्बुक के बारे में कि वही एक ही कमेंट है अगर वह कमेंट एक लेडी ने लि आजकर के साथ बात करें जैसे क्या होने लग गया आजकर की सोसाइटी में आजकर के बच्चे जो हमारा कल्चर था वो सब भूल चुके हैं और उस टाइप से जो रिस्पेक्ट और जो चीजें उनको करनी चाहिए जो हमारा कल्चर सिखाता है वो सब खतम हो रही है तो सब्सक्राइब काफी अच्छा था और पॉइंट यही है कि कि अगर आप कोई भी देखते हैं कामेडी और आपको लगता है कि यह अच्छी नहीं है थोड़ी चीप जा रही है तो आपको नहीं मैं हुंकि उनकी बात कर रहा और रहा कबिशे मागी वैसे जनरल बात करा पहले तो टेलर से ही पता चल जाता अगर अगर टेलर में मुझे ऊसा इंडिकेशन आजाए की कि मतलब मेरी लाइकिंग के नहीं Sunश्व को नहीं देखता और गार अगर मिस्सर कपिल शर्मा का अगर कोई ऐसा शो आया है जो मुझे पसंद नहीं तो मैं समझ जाता हूं कि इस टैप के शोज हैं तो मैं नहीं देखता है वो आपकी अपनी लाइकिंग आपको भगवान ने हक दिया है आपकी मर्जी आप देखिये ना देखिये फरक ये पड़ता है कि आप ये फरक ये पड़ता है आप कितने एजुकेटेड हैं मुझे बोलना पड़ रहा है अगर मान लीजे आप बहुत किताबे पड़ते हैं आप काफी एजुकेडे हैं तो आपका दुनिया को देखने का नजरिया थोड़ा अलग हो जाता है ठीक है अगर मेजॉरिटी आफ दा बंदा जो है वो बहुत अगर मान लीजे किताबे पड़ने लग जाए बहुत अजुकेडे है तो हर इंसान का नजरिया बदल जाएगा फिर जो लोग कामेडी कर रहे हैं उनको आपके लेवल की कामेडी करनी पड़ेगी आपको उसे अट्रैक्ट करने के लिए तो माध्र फषरी आफट आप थोड़ार आगे जाएंगे अगर मान लीजे को ह्कूई लोइर बन रहा है को इंजिनेयर बन रहा है ऑर पड़ा ही करेंगे डॉक्टर तो और भी पढ़ाई करेंगे, अभी काफी 30 साल तक शहर्द पढ़ते रह जाएंगे, तो जैसे आप आगे पढ़ते हैं, फिर आप अपने 15 साल बाद जब आपने देख लिया कि आपने बहुत पढ़ लिया, या आप किसी कंपनी में चले गए, आपने बड़ा एक चेंज आ गया, कि आपका टेस्ट ही बदल गया, तो मैं तो यही रेक्मेंट करूँगा कि जितना हो सके पढ़िये, और हमने मिस्टर बिल गेट्स का भी एक किया था वीडियो, उसमें बहुत अच्छा पॉइंट था कि वो कितना किताबें पढ़ते थे, तो यही है कि मेरे तो उसके बाद अगरे बोलूँ कि आप जो है, पांक सार और पढ़िये, फिर मैं आप से पुछता कि आपको क्या चीज पसंद आती है, तब हो सकता है, मैक्सम केसे में आपका टेस्ट चेंज हो जाएगा, तो उसी के बारे में कह रहे हैं कि, कि ऐसा सा होना चाहिए, वो हर मिलेंगे नेक्स वीडियो में, बहुती जल्थ, तिल देन, टेक केर, और बाबाए, तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो, तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो, और बल आइकन को क्लिक करो, ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो में लगाउं, आपको उसक के बारे में जल्दी से पता चल जाए